TokyoOlympics में भारत को bajrang punia ने एक और ब्रॉन्ज मेडल दिलवा दिया है। इससे पूरे देश में खुशी का माहौल देखा जा रहा है। उन्हें पीएम मोदी सहित कुछ अन्य नेताओं ने बधाई दी है। बता दें कि कुश्ती में पुनिया ने कजाकिस्तान के रेसलर डाउलेट नियाजेबकोव को आठ जीरो से पराजित किया। इस तरह भारत को टोक्यो ओलंपिक में अब तक कुल छह मेडल मिल चुके हैं। bajrang punia हरियाणा के झज्जर जिले के गुड्डन के निवासी हैं। बजरंग को कुश्ती विरासत में मिली क्योंकि इनके पिता भी पहलवान रह चुके हैं। बजरंग ने महज सात साल की उम्र में कुश्ती शुरू कर दी थी, जिसमें उन्हें अपने पिता का पूरा सहयोग मिला। बजरंग के सपने को साकार करने के लिए उनके पिता बस का किराया बचाकर साइकिल से अपने काम पर जाते थे। दरअसल साल 2015 में बजरंग का परिवार सोनीपत में शिफ्ट हो गया ताकि वह भारतीय खेल प्राधिकरण में सेंटर में ट्रेनिंग कर सकें। बहरहाल bajrang punia की मेहनत उस समय रंग लाई जब उन्होंने 2013 में दिल्ली में हुए एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीता था। इसके बाद बजरंग ने बुडापेस्ट में हुई विश्व कुश्ती चैंपियनशिप के 60 किलो भारत वर्ग में कांस्य पदक अपने नाम किया। फिर उन्होंने शानदार प्रदर्शन करते हुए 2014 में राष्ट्रमंडल और एशियाई खेलों में सिल्वर मेडल जीता। उसी साल बजरंग एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप में भी रजत पदक जीतने में कामयाब रहे थे। इसके बाद बजरंग एशियन कुश्ती चैंपियनशिप 2017 और कॉमनवेल्थ गेम्स 2018 में स्वर्ण पदक जीतने में कामयाब रहे। वहीं 2018 के ही एशियन गेम्स में बजरंग ने यादगार प्रदर्शन करते हुए पैंसठ किलो भारत वर्ग में पीला तमगा अपने नाम किया। बता दें कि उस समय बजरंग ने अपना यह गोल्ड मेडल पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी को समर्पित किया था। अक्टूबर 2018 में हुए विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल जीतने के साथ ही वह पैंसठ किलो भार वर्ग में दुनिया के नंबर एक पहलवान बन गए। अब हम आपको bajrang punia के निजी जीवन के बारे में बताते हैं। दरअसल पिछले साल नवंबर में ही वो संगीता फोगाट के साथ शादी के बंधन में बंधे थे। संगीता द्रोणाचार्य अवार्डी महावीर फोगाट की बेटी हैं। संगीता भी अपनी सगी बहनें गीता, बबीता और रितु की तरह रेसलिंग में दांव पेच आजमा चुकी हैं। दिलचस्प बात यह थी कि bajrang punia ने संगीता के साथ साथ नहीं बल्कि आठ फेरे लिए थे। आठवां फेरा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के नाम पर था। News desk, AB news.